Hello everyone, welcome back to our YouTube channel trading with JARIT. कैसे हो आप सब लोग? आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक quotex की बहुत अमेजिंग strategy के बारे में बताने वाला हूँ। एंड strategy इसलिए अमेजिंग नहीं है क्योंकि इसकी एक्यूरेसी अच्छी है, बल्कि इसलिए अमेजिंग है क्योंकि इसको यूज़ करना भी उतना ही आसान है और ये price action बेस्ड है। हमारे ज़्यादातर वीडियोस आप कह सकते हो 90% ऑफ द वीडियोस हमारे price action के ऊपर ही होते हैं। एंड price action के अंदर ढेर सारे कॉन्सेप्ट्स आते हैं, जिनमें से तीन मेन कॉन्सेप्ट्स मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। पहला तो हो गया बहुत आसान, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल्स क्या होते हैं। दूसरा, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का जब ब्रेकआउट हो जाता है तो हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं एंड हम एक कंफर्म्ड ब्रेकआउट को कैसे कैच कर सकते हैं। एंड तीसरा, एक ब्रेकआउट होने के बाद क्या उस लेवल को हम दोबारा से ट्रेड कर सकते हैं और अगर हाँ तो कैसे। ये सब चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं एंड बहुत अमेजिंग strategy रहने वाली है आप लोगों के लिए। सो फटाफट से वीडियो को हम स्टार्ट करेंगे। एंड अभी आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होगे मैंने quotex को ऑलरेडी ओपन करा हुआ है and C A D J P Y का मैं अभी यहाँ पर चार्ट एनालाइज कर रहा हूँ। एंड आप लोग एक चीज़ यहाँ पर नोटिस करोगे कि इस चार्ट के अंदर मार्केट एक रेंज के अंदर चल रहा है काफ़ी समय से, और इस पर्टिकुलर रेंज का जो आप लोअर एंड देखोगे तो मार्केट ने यहाँ से दो बारी रिजेक्शन लिया है एंड ये सेम पॉइंट है जो कि पहले मार्केट के लिए एक रेजिस्टेंस के तौर पे काम कर चुका है। तो अगर मार्केट दोबारा से उस रेजिस्टेंस लेवल को टच करता है एंड वहाँ से आ, वो रिजेक्शन दिखाने की कोशिश करता है तो यहाँ पर मैं एक ट्रेड प्लेस करूँगा। एंड अगर लोअर एंड पे वो रीच करता है यानी कि सपोर्ट लेवल पे रीच करता है तो हम वहाँ से अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड लेंगे। अभी तो मार्केट ने यहाँ पर लोअर एंड को रीच करा है तो हम यहाँ पर अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड ले सकते हैं और 200 USD का मेरा यहाँ पर ट्रेड अमाउंट रहने वाला है। So just waiting for a perfect opportunity and हम इस कैंडल के अंदर ही अपवर्ड डायरेक्शन का ट्रेड प्लेस कर देंगे। सो रिजेक्शन नीचे से आ रहा है एंड मैंने यहाँ पर ट्रेड प्लेस कर दी है अपवर्ड डायरेक्शन के लिए। अभी मैं आपको लेवल भी यहाँ पर मार्क करके दिखा देता हूँ कि मैंने यहाँ पर अपवर्ड डायरेक्शन का ट्रेड प्लेस क्यों करा, बिकॉज अभी जो आप एक लेवल देख पा रहे होगे फाइव फोर्टी सिक्स के आसपास यहाँ पर मार्केट ने इस लेवल को रीच करा था एंड वहाँ से रिजेक्शन शो करा था। उसके बाद इसने फाइव सिक्स फिफ्टी पे भी रीच करा, वहाँ से अपवर्ड डायरेक्शन में गया, दोबारा से सिक्स फिफ्टी एट पे भी गया, वहाँ से भी रिजेक्शन इसने शो करी। अब दोबारा से जब ये सात बज के चार मिनट पर आया उस लेवल पे तो मैंने यहाँ पर अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस कर ली क्योंकि मेरे को पता चल गया था एक कंफर्म्ड सपोर्ट लेवल है। एंड यही इसी पर्टिकुलर ट्रेड से आपको दो लर्निंग यहाँ पर मिलती हैं कि मार्केट में कोई पुराना सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल स्टिल इंटैक्ट रहता है एंड वो उसके अपोजिट काम करता है।
जैसे कि 550 से पहले ये लेवल मार्केट के लिए एक रेजिस्टेंस काम कर रहा था, लेकिन जब इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ तो ये लेवल सपोर्ट के तौर पर काम करने लगा एंड मार्केट ने यहाँ पर दो बार सपोर्ट दिखाया। तो जब तीसरी बारी मार्केट इस पर्टिकुलर लेवल पर आया तो हमने अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस कर दी, एज सिंपल एज दैट. और सपोर्ट और रेजिस्टेंस बहुत आसानी से काम यहाँ पर करते हैं। अगर मार्केट एक पर्टिकुलर लेवल से बार बार टच करने के बाद रिजेक्ट कर रहा है और अप ट्रेंड में जा रहा है, for example market down trend में है लेकिन एक पर्टिकुलर लेवल को बार बार वो टच करती है एंड वहाँ से अप ट्रेंड में जाती है, तो वो एक सपोर्ट लेवल है। वाइस वर्सा अगर मार्केट यहाँ पर एक अप ट्रेंड के अंदर है और बार बार एक पर्टिकुलर लेवल को रीच करने के बाद डाउन ट्रेंड में जाती है तो वो एक रेजिस्टेंस लेवल है, बिकॉज मार्केट उस रेजिस्टेंस को क्रॉस नहीं कर पा रहा है आफ्टर मल्टीपल अटेम्प्ट्स। सो पहला ट्रेड हमने यहाँ पर विन कर लिया और दो लर्निंग्स भी आपको वहीं से मिल गई। अब थोड़ा बात कर लेते हैं ब्रेकआउट के बारे में कि ब्रेकआउट्स कैसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो देखो, ब्रेकआउट्स आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं इसको समझने से पहले आपको ट्रेंड्स को समझना पड़ेगा। मार्केट के अंदर बेसिकली दो ट्रेंड होते हैं, एक होता है अप ट्रेंड, दूसरा होता है डाउन ट्रेंड। और अप ट्रेंड के अंदर क्या होता है, मार्केट में ज़्यादातर कैंडल्स ग्रीन कलर की होती हैं, मार्केट ऊपर जा रहा होता है एंड एक कॉन्टिन्यूशन में आप वहाँ पर देखते हो ग्रीन कैंडल्स बन रही होती है। जैसे कि अभी यूरो यूएसडी का चार्ट स्क्रीन पर है तो आप देख सकते हो मार्केट एक अप ट्रेंड के अंदर है, कॉन्टिन्यूशन में यहाँ पर कैंडलस्टिक यहाँ पर अपवर्ड डायरेक्शन की बन रही हैं। अब यहाँ पर अप ट्रेंड के अंदर अगर कोई इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होता है तो ज़्यादा चांसेस हैं कि वो एक लेवल जो है पास होगा एंड वहाँ पर जो है अच्छी अपॉर्चुनिटी हमको देखने को मिलेगी। तो यूरो यूएसडी के अंदर जैसे कि अप ट्रेंड है लेकिन मार्केट अभी एक रेजिस्टेंस लेवल पर है। आप पहले देख सकते हो जो कि 1.156 का जो लेवल है, पहले भी मार्केट ने इसको दो बारी टच करा लेकिन वहाँ से रेड कैंडल बने और अभी भी आप लोग देख पा रहे हो कि इस लेवल को रीच करने के बाद एक और यहाँ पर रेड कैंडल हमको देखने को मिल रहा है। तो इससे पता चलता है कि यूरो यूएसडी का ये जो रेजिस्टेंस लेवल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। लेकिन जब कभी भी ये रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होता है ग्रीन कैंडल से तो वहाँ पे बाय करने की एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी। तो अगर मार्केट इस पर्टिकुलर रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है ग्रीन कैंडल से और वो ग्रीन कैंडल उस रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर क्लोज करती है, ठीक है, रेजिस्टेंस लेवल को टच करना या फिर उसके ऊपर जाना इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि टच करने के बाद यानी कि ब्रेक करने के बाद उसके ऊपर क्लोजिंग देना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर कैंडलस्टिक उस रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर एक बारी क्लोजिंग देती है तो हम अगले कैंडल पर अपवर्ड डायरेक्शन का ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। अभी आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होगे U S D B R L का चार्ट एंड इसमें भी सेम स्टोरी है, मार्केट अप ट्रेंड के अंदर है लेकिन बीच बीच में थोड़े थोड़े यहाँ पर रेजिस्टेंस आते हैं जिसकी वजह से मार्केट यहाँ पर थोड़ा सा पॉज लेता है। रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद दोबारा से वो अप ट्रेंड को रिज्यूम करता है। तो अभी आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होगे U S D B R L के अंदर 5.6 का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट था। उस लेवल को रीच करने के बाद 5.66 टू बी प्रिसाइज का लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। उस लेवल को रीच करने के बाद मार्केट ने यहाँ पर डाउन ट्रेंड के अंदर काम करना चालू करा और अभी भी यहाँ पर डाउन ट्रेंड चल रहा है। लेकिन जो मार्केट के लिए पहले एक रेजिस्टेंस लेवल थे वो अब सपोर्ट के जैसे काम करेंगे। तभी मैंने एक रेंज मार्क करी है, आप लोग देख पा रहे हो कि ग्रीन एंड ब्लू लाइन की जो मैंने एक रेंज मार्क करी है ये बाइंग रेंज है। बिकॉज पहले मार्केट ने एज ए रेजिस्टेंस काम करा, तो अब मार्केट जब इस लेवल को रीच करेगी तो एज ए सपोर्ट काम करेगी एंड हम उस हिसाब से यहाँ पर अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। लेकिन हम ब्रेकआउट के बारे में बात कर रहे थे तो मैं उसी टॉपिक पे यहाँ पर दोबारा आना चाहूँगा। तो ब्रेकआउट के अंदर यहाँ पर मार्केट को सबसे पहले हमें देखना होता है कि कौन से ट्रेंड में है। एक ट्रेंड कंफर्म करने के बाद हमें देखना होता है कि मार्केट अभी सपोर्ट पे है या फिर रेजिस्टेंस पर है। अगर मार्केट का यहाँ पर अप ट्रेंड है और मार्केट अभी एक रेजिस्टेंस पे है, ग्रीन कैंडल से ब्रेक हो रही है, तो हम बाय का ट्रेड लेंगे। अगर मार्केट डाउन ट्रेंड के अंदर है और एक सपोर्ट लेवल ब्रेक होता है और कैंडलस्टिक रेड के अंदर क्लोजिंग देती है उस सपोर्ट लेवल के नीचे, तो हम वहाँ से सेल का ट्रेड ले सकते हैं। जीपीएसजी के अंदर आपको भी मैं एक सेल का यहाँ पर अपॉर्चुनिटी दिखा रहा हूँ। सो मार्केट का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था जो कि अभी मैंने यहाँ पर मार्क करा है 1.28070। ये एक बहुत सपो-, इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था मार्केट के लिए। मार्केट ने इसको तीन चार बार रिस्पेक्ट करा था। इस लेवल को मार्केट टच करती थी, लेकिन टच करने के बाद क्लोजिंग नहीं देती थी, तो दोबारा से वहाँ पर अप ट्रेंड के यहाँ पर जर्नी चालू हो जाती थी मार्केट की। तो आप देख सकते हो 546 का जो कैंडल था उसने भी सेम चीज़ करी, इस सपोर्ट लेवल को रीच करा लेकिन क्लोजिंग नहीं दी, वहीं से रिजेक्शन शो करी, तो हम अगले कैंडल पे बाय का ट्रेड ले सकते थे। और फिर छः बज के दो मिनट के अंदर भी मार्केट के अंदर सेम चीज़ रिपीट हुई। यहाँ पर मार्केट ने उस लेवल को रीच तो करा लेकिन उसके बाद उसने रिजेक्शन शो करी, हम वहाँ पर भी एक अपवर्ड डायरेक्शन का ट्रेड ले सकते थे। उसके बाद छः बज के छब्बीस मिनट पे सिक्स ट्वेंटी सिक्स पे भी मार्केट ने इस पर्टिकुलर लेवल को रीच करा लेकिन क्लोजिंग नहीं दी उसके ऊपर, विक ज़रूर बनाई उस लेवल के नीचे लेकिन क्लोजिंग उसके ऊपर दी, तो हम अगले कैंडल पे यहाँ पर बाय का ट्रेड ले सकते थे एंड वो यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल ही बनता। लेकिन यहाँ पर आ, मार्केट के अंदर 642 पे एक ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद आप लोग देख पा रहे हो कि मार्केट नीचे तो गया लेकिन जो अगला कैंडल था वो यहाँ पर ग्रीन कलर का बना, तो हमारा ये ट्रेड स्किप हो जाता। तो पहले मार्केट ब्रेकआउट करेगा, दूसरे कैंडल का हम वेट करेंगे, अगर वो भी सेम कलर का बनता है तो हम तीसरे कैंडल पे यहाँ पर एंटर करेंगे।
पहला ब्रेकआउट होगा, दूसरा कंफर्मेशन कैंडल एंड तीसरा होगा entry candle, as simple as that. तो ब्रेकआउट्स को आप इस तरह अगर आप ट्रेड करोगे तो एक तो जो फेक ब्रेकआउट्स होते हैं आप उन्हें अवॉइड कर दोगे तो आपको जो कंफर्म्ड ब्रेकआउट है वही मिलेंगे। एंड strategy के पहले ही मैंने ये चीज़ क्लियर कर दी थी कि आपको ट्रेंड चेक करना होता है, तो अगर आप शुरुआत में ही ट्रेंड चेक कर लोगे तो आपकी और एक्यूरेसी बढ़ाएगा। बिकॉज अगर मार्केट का ट्रेंड भी आपके आ, जो strategy को सपोर्ट कर रहा है तो आपकी strategy की एक्यूरेसी अपने आप बढ़ जाती है। एंड strategy की एक्यूरेसी आराम से 80% अबव है एंड आपको कोई मार्टिंगल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। बस जो मैंने कंफर्मेशंस बताए उसका ध्यान रखना, ट्रेंड क्या है मार्केट का उसका ध्यान रखना, एंड मार्केट के अंदर जो अभी आप सपोर्ट लेवल देख रहे हो वो क्या पहले मार्केट के लिए रेजिस्टेंस रह चुका है, इस बात को भी नोटिस कर लेना। और अगर वो मार्केट के लिए पहले भी रेजिस्टेंस रह चुका है तो एक बात आप नोट करके लिख लेना कि ये मार्केट का सबसे इम्पॉर्टेंट लेवल है। जब भी मार्केट इस लेवल को रीच करेगा, यहाँ से रिजेक्शन शो करेगा, तो ट्रेड लेना मत मिस करना। That's it for the video guys. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। काफ़ी ज़्यादा मैंने आपको एग्जांपल्स बताए, शुरू में हमने एक ट्रेड भी लेकर देखा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.